हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं सुरेश एक बार फिर से SURESH ACADEMY में आपका स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज हम देखेंगे ICAR IARI technician T one की जो टायर टू का एग्ज़ाम जो होने वाला है उसका सिलेबस क्या रहने वाला है दोस्तों। और टायर टू का जो Exam Date है वो कल क्लियर हो गई थी, उसका ऑफिशियल नोटिस की वीडियो मैंने बना के अपने चैनल पे डाल रखी है, अगर आपने नहीं देखी तो वो देख सकते हैं। और उसका टाइम क्या रहने वाला है और कौन-कौन से City में एग्जाम होने वाला है टायर टू का टेक्नीशियन वन का, वो सब मैंने कल की वीडियो में बताया है। और जैसा कि दोस्तों मैंने कल आपको बताया था, जो टायर टू एग्जाम आपका टेक्नीशियन टी वन का जो होने वाला है वो आठ जनवरी को होने वाला है। कब होने वाला है दोस्तों? आठ जनवरी को होने वाला है। तो उसके लिए जो क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं वो कब से स्टार्ट होने वाली हैं, ये बात भी मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। सो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है टेक्नीशियन टी वन का जो टायर वन का एग्जाम जो हुआ था उसके लिए मैंने एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की सारे सब्जेक्ट की दो दो क्लासेस लेकर आया था और एक एक मैराथन क्लास लेकर आया था, आपको याद होगा। तो दोस्तों अगर आपने वो क्लासेस देखी थी तो आपको पता होगा कि जो मैंने एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की क्लास लेकर आया था और जो मैराथन क्लास लेकर आया था, उन सारी क्लासेस से जो आपका एग्जाम हुआ था टेक्नीशियन टी वन का टायर वन वाला, उसमें हूबहू क्वेश्चन आ गए थे, जैसे कि तैसे उठ के आए थे। सो दोस्तों टायर टू के लिए भी जो टेक्नीशियन टी वन के लिए आठ जनवरी को होने वाला है उसके लिए भी मैं क्लासेस लेकर आने वाला हूँ। कब से लेकर आने वाला हूँ? वो लेकर आने वाला हूँ चौबीस दिसंबर से दोस्तों। कब से? चौबीस दिसंबर से मैं लगातार क्लास लेकर आने वाला हूँ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की, और उसमें मैं पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा, जिससे कि आप एक क्वेश्चन देखेंगे लेकिन एक क्वेश्चन लगभग पाँच क्वेश्चन के बराबर होगा, पाँच से छः क्वेश्चन के बराबर होगा। सारे क्वेश्चंस का अच्छे से एक्सप्लेनेशन देने वाला हूँ दोस्तों। और साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसके लिए मैं मैराथन क्लास भी लेके आने वाला हूं। लगभग तीन चार, तीन चार पाँच और छः जनवरी को मैं मैराथन क्लास लेकर आने वाला हूं सारे सब्जेक्ट की, जो जो सब्जेक्ट इसमें आने वाले हैं। सो दोस्तों आज की वीडियो में अब हम सिलेबस के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं दोस्तों। सो दोस्तों टेक्नीशियन टी वन के टायर टू का जो सिलेबस होने वाला है दोस्तों वो कुछ इस प्रकार से होने वाला है। जो उसकी स्कीम है वो कुछ इस टाइप से होने वाली, जैसा कि मैंने कल की वीडियो में आपको बताया था कि जो एग्ज़ाम आपका आठ जनवरी को होने वाला है, टायर टू, टायर टू जो एग्ज़ाम आपका टेक्नीशियन टी वन का आठ जनवरी को होने वाला है वो एक बजे से ढाई बजे के बीच होगा। कितने? मतलब डेढ़ घंटे का होगा। तो आप देख सकते हैं एक घंटा और आध आधा घंटा, मतलब डेढ़ घंटा पूरा मिलने वाला है आपको। और क्वेश्चन कितने आने वाले हैं? सौ क्वेश्चन आने वाले हैं दोस्तों। कौन कौन से आने वाले? जनरल को नॉलेज आएगी पच्चीस नंबर की, मैथमेटिक्स आएगा पच्चीस नंबर का, साइंस आएगी पच्चीस नंबर की, सोशल साइंस आएगी पच्चीस नंबर की। मतलब आप कह सकते हैं सामान्य ज्ञान आएगा पच्चीस नंबर का, गणित आएगा पच्चीस नंबर का, विज्ञान आएगी पच्चीस नंबर की और सामाजिक विज्ञान आएगी पच्चीस नंबर की। जैसा आपका टेक्नीशियन टी वन का आया था वैसे ही उसी स्कीम पे आधारित आपका ये एग्जाम भी होने वाला है दोस्तों।
लेकिन सारे सब्जेक्ट को डिटेल से देख लेते हैं कौन कौन से, जैसे जनरल नॉलेज में क्या क्या आने वाला है, मैथमेटिक्स में कौन कौन से टॉपिक आने वाले हैं, साइंस में कौन से टॉपिक आने वाले हैं और सोशल साइंस में कौन से टॉपिक आने वाले हैं, ये सब हम डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों देख लेते हैं ये भी। तो दोस्तों देख सकते हैं आप, इसमें माइनस मार्किंग भी रहने वाली है, जैसे कि टेक्नीशियन टी वन के जो टायर वन का एग्जाम हुआ था उसमें रही थी। तो दोस्तों ये रहा आपका सिलेबस, आप डिटेल से भी देख सकते हैं, इसे कुछ इस टाइप से है। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया जनरल नॉलेज आने वाली है, तो जनरल नॉलेज कितने नंबर की आने वाली है, 25 नंबर की आने वाली है दोस्तों। इसमें कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, किस किस टाइप के क्वेश्चन आने वाले हैं, तो दोस्तों मैं बता दूं जो आपकी करंट इवेंट से रिलेटेड जो क्वेश्चन होने वाले हैं दोस्तों वो आने वाले हैं, मतलब आप कह सकते हैं करंट अफेयर आने वाली है दोस्तों आपके जनरल जनरल नॉलेज के पोर्शन में। साथ ही इससे जो करंट अफेयर जो आने वाली है वो इंडिया और नेबर इट्स नेबरिंग कंट्री से आने वाली है, जो भारत और इसके पड़ोसी देश हैं उससे रिलेटेड जो करंट अफेयर होगी वही आने वाली है दोस्तों जनरल नॉलेज में। इसके साथ ही दोस्तों हिस्ट्री से भी कुछ क्वेश्चन आने वाले हैं, जैसे कि टायर वन में आए थे, और कल्चर यानी कि संस्कृति से आने वाले हैं, इतिहास से आने वाले हैं, संस्कृति से भी आने वाले हैं, जियोग्राफी अर्थात भूगोल से भी क्वेश्चन आने वाले हैं, और इकोनॉमिक साइंस से भी आने वाले हैं, अर्थव्यवस्था से भी आपके क्वेश्चन आने वाले हैं दोस्तों, और general policy and scientific research भी आने वाले हैं दोस्तों। जो सामान्य नीति और वैज्ञानिक खोजें हैं उनसे भी रिलेटेड क्वेश्चन आपके आने वाले हैं जीके के पोर्शन में दोस्तों, जो कि 25 नंबर का आपका आने वाला है दोस्तों। इसके साथ ही दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं मैथमेटिक्स की। मैथमेटिक्स में क्या-क्या आने वाला है दोस्तों। सो जैसा कि दोस्तों आपको पता है टेक्नीशियन टी वन का जो पहला वाला पेपर हुआ था उसमें भी मैट्रिक लेवल के क्वेश्चन आए थे। किस किस टॉपिक से आए थे? वो आए थे नंबर सिस्टम से। किससे आए थे भाई? संख्या पद्धति अर्थात नंबर सिस्टम से आए थे। फंडामेंटल अर्थमेटिकल ऑपरेशन आए थे, अंकगणित से क्वेश्चन आए थे, इसमें भी अंकगणित से क्वेश्चन आएंगे दोस्तों। एलजेब्रा अर्थात बीजगणित से भी क्वेश्चन आने वाले हैं, जियोमेट्री से भी क्वेश्चन आने वाले हैं दोस्तों, मेंसुरेशन से क्वेश्चन आने वाले हैं, ट्रिग्नोमेट्री और स्टेटिस्टिकल चार्ट्स भी आने वाले हैं दोस्तों। तो इसमें ट्रिग्नोमेट्री भी आने वाली है अर्थात त्रिकोणमिति भी आने वाली है दोस्तों, और स्टेटिस्टिक्स भी आने वाली है दोस्तों। इसके साथ ही दोस्तों ये तो हो गया मैथ वाला पोर्शन। तो दोस्तों इनकी सारे सब्जेक्ट की ए, मैं टॉपिक वाइज क्लासेस कराने वाला हूँ। टॉपिक वाइज क्या एक्चुअली मैं एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की क्लास लाने वाला हूँ। जैसा कि आपको पता है मैंने टायर वन के लिए भी लाया था, उसमें मैंने सब अच्छे से पढ़ाया था, एक्सप्लेन भी किया था, और जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की क्लास थी सेम टू सेम क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए होंगे, आए थे। एक्चुअली अगर आपने वो पेपर दिया है और मेरी क्लास देखी है तो आपको पता होगा सेम टू सेम क्वेश्चन आए थे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन वाली क्लास से, और जो मैराथन क्लास है सारे सब्जेक्ट के, ऐसा नहीं कि किसी एक सब्जेक्ट के, जीके के, मैथ के, साइंस के, सोशल साइंस के, चारों के चारों सब्जेक्ट के सेम टू सेम क्वेश्चन उठ के बिल्कुल एग्जाम में आए थे दोस्तों। सो दोस्तों ऐसे ही एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की क्लास में फिर से लेकर आने वाला हूँ। तो दोस्तों अब देख लेते हैं साइंस, साइंस में क्या क्या आने वाला है। तो साइंस में वही फिजिकल एंड केमिकल सब्सटेंसेस जैसे नेचर एंड बिहेवियर, प्रकृति और व्यवहार आने वाला है, वर्ल्ड ऑफ लिविंग world of living, natural phenomena, effect of current and natural resources. So दोस्तों इसमें आप कह सकते हैं थोड़ा थोड़ा फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो तीनों आने वाली हैं। फिजिक्स भी आने वाली है, केमिस्ट्री भी आने वाली है और ये बायो का पोर्शन रहा तो बायो भी आने वाली, जैसा कि आपका टायर वन के एग्जाम में अर्थात जो टेक्नीशियन टी वन का जो पहला वाला पेपर हुआ था उसमें भी जैसा आया था वैसा ही इसमें भी दोस्तों आने वाला है। अब दोस्तों देख लेते हैं सोशल साइंस। सोशल साइंस में क्या क्या आने वाला है दोस्तों। सोशल साइंस में भी आप देख सकते हैं जो पहले की तरह India and the contemporary world, इससे क्वेश्चन आने वाले हैं। डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स से आने वाले हैं, लोकतांत्रिक पॉलिटिक्स से आने वाले हैं, understanding economic development, economic development से आने वाले हैं और डिजास्टर मैनेजमेंट से भी आने वाले हैं दोस्तों। सो दोस्तों आपको पता होगा मैंने डिजास्टर मैनेजमेंट का एक पूरा टॉपिक आपको कराया था टायर वन के एग्जाम के लिए, जिसकी वीडियो आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट भी बनी हुई है चैनल पे, उसमें जाके देख सकते हैं दोस्तों। तो पूरा मैंने टॉपिक कराया था और डिजास्टर मैनेजमेंट के दोस्तों आप मान के मानिए जो भी पेपर हुआ था डिजास्टर मैनेजमेंट में मैंने जो क्वेश्चन कराए थे सेम टू सेम उठ के आए, जैसे मैंने क्लास में कराए थे सेम टू सेम उठ के आपके एग्जाम में आए थे दोस्तों। तो ये भी पूरा टॉपिक मैंने अपने चैनल पे कवर कर रखा है, तीन वीडियो हैं इसकी डिजास्टर मैनेजमेंट की, आप देख लीजिएगा, आपका कोई भी क्वेश्चन बचने वाला है नहीं दोस्तों। सो दोस्तों ये रहा इसका सिलेबस। और दोस्तों एक बार मैं फिर से आपको बता दूं क्या कि दोस्तों आपका जो एग्ज़ाम है टायर टू का, टायर टू जो एग्ज़ाम है वो आठ जनवरी को होने वाला है दोस्तों। कब होने वाला है? आठ जनवरी को होने वाला है दोस्तों। और साथ ही एक एक बजे से दो बजे के बीच होने वाला है दोस्तों। एक बजे से ढाई बजे के बीच ये एग्ज़ाम आपका होने वाला है और तीन City में होगा, पूरे इंडिया में तीन City में होगा। एक तो दिल्ली एनसीआर जिसमें हमारा नोएडा और दिल्ली दोनों एनसीआर आ जाएंगे, अर्थात हम कह सकते हैं दिल्ली एनसीआर पूरा कवर होने वाला है, और बेंगलुरु और कोलकाता तीन शहरों में ये होने वाले हैं एग्जाम आपके दोस्तों। ठीक है दोस्तों। सो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को क्या करेंगे, लाइक करेंगे, पसंद करेंगे दोस्तों, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करेंगे जिससे कि ये इन्फॉर्मेशन आपके दोस्तों के पास भी पहुंच जाए दोस्तों। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप चैनल को क्या करेंगे दोस्तों, सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, जिससे कि हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको तुरंत मिल जाए और इसके जो शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट का जो स्टेटस आने वाला है उसको मैं तुरंत वीडियो बना के डाल दूं, जिससे कि आपको पता चल जाए और आप देख पाएँ दोस्तों। और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की क्लास जल्दी आने वाली है, चौबीस चौबीस दिसंबर से आपकी क्लास स्टार्ट होने वाली है दोस्तों। और तीन, चार, पाँच और छः जनवरी को आपकी मैराथन क्लासेस आने वाली हैं दोस्तों। तो ये रहा आपकी क्लास का शेड्यूल और जो दोस्त सिलेबस जो था दोस्तों ये रहा दोस्तों। So thank you, thank you for watching.